नमस्कार दोस्तों, Art Visual art में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे concept of colours, meaning, origin and definition, और इसके साथ साथ हम बात करेंगे इसके टाइप की। यानी कि आज हम पूरी की पूरी वीडियो में बात करने वाले हैं रंगों के बारे में कि Rang Kya hai और इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, इसकी डेफिनेशन क्या है, इसके कितने प्रकार है और इसका अर्थ क्या है। तो इसी के ऊपर आज हम विस्तार से बात करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि मानव जीवन के साथ साथ Chitrkla में रंग की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। संसार की प्रत्येक वस्तु कोई ना कोई जो है वो किसी ना किसी रंग लिए हुए है। रंग मानव जीवन और चित्र का एक सार है। जिस प्रकार कविता के लिए शब्द और संगीत के लिए लय का होना ज़रूरी है, उसी तरह से जो है चित्र के लिए जो है रंग का होना भी बहुत ही ज़रूरी होता है। रंग हमारे जीवन में बहुत बढ़िया और अहम भूमिका निभाते हैं। बिना रंगों के हमारा जीवन जो है वो बेरंग सा बन जाता है। मनुष्य रंगों से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकता, क्योंकि यह रंग उसकी आंखों से के साथ सीधे जुड़े होते हैं। कहने का मतलब है कि हम रंग को डायरेक्ट देखते हैं, तो इसीलिए हम जो है इसके बिना नहीं रह सकते। रंग हमारे जीवन में एक अहम भूमिका निभाते हैं। भिन्न भिन्न रंग मानवीय भावनाओं जैसे कि गमी, खुशी आदि की भावाभिव्यक्ति करते हैं। रंग प्रत्येक व्यक्ति की सोच के अनुसार भी चलते हैं। उसके व्यक्तित्व की पहचान रंगों से ही होती है। जैसे हम जो है बोलते भी है ना कि इसका स्वभाव बहुत ही उग्र है या इसका स्वभाव बहुत ही शांत है, तो कहीं ना कहीं जो है वो उसके रंगों की चॉइस पे भी डिपेंड करता है कि इंसान के जो है रंग जो है वो कैसे पसंद करता है, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है उसका नेचर भी डिपेंड करता है। तो ये तो थी रंग का कंसेप्ट। और नेक्स्ट बात करते हैं इसके डेफिनेशंस के बारे में कि Rang Kya hai. रंग को मोस्टली क्या है कि सभी ने अपने अपने अकॉर्डिंग जो है इसको डिस्क्राइब किया है, सभी ने इसको अपने अपने परिभाषित किया है कि colour is a property of light, not a physical object. It has no independent existence but the effect of action on the brain. की रंग जो है वो कला का एक गुण है, कोई स्थूल वस्तु नहीं है। मतलब वो कोई भी जो है स्थूल वस्तु नहीं है, ये प्रकाश का गुण होता है, इसका कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं है, मतलब कोई भी स्वतंत्र अस्तित्व नहीं है, बल्कि यह तो अक्षपटल मतलब कि हमारे यानी कि आंखों के द्वारा मस्तिष्क पर पड़ने वाला एक प्रभाव है जो कि हमारे दिमाग में एकदम से उसका इफेक्ट पड़ता है। जब हम किसी भी चीज़ को अपनी आंखों से देखते हैं तो उसकी एकदम से उसका प्रभाव जो है हमारे माइंड में पड़ता है कि ये रेड कलर है, ये ग्रीन कलर है। तो कहने का मतलब है कि वो स्वतंत्र है और ये सिर्फ और सिर्फ प्रकाश का गुण है। और जैसे कि एक और इसकी परिभाषा है कि colour is the properties of life rather than of bodies, it is not an but a sensation conveyed to the mind through media of the eyes। यानी कि रंग जो है वो शरीर के बजाय जीवन की एक संपत्ति है। यह कोई इकाई नहीं है बल्कि आंखों के माध्यम से मन तक पहुंचाई गई एक अनुभूति है जिसको हम देखते हैं, जिसको हम महसूस करते हैं। तो कहने का अभिप्राय यहाँ है ये है कि दोनों डेफिनेशन से यही चीज़ सिद्ध हो रही है कि जो रंग होता है, रंग का कोई अपना अस्तित्व नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ जो है प्रकाश का गुण है। अगर लाइट है तो रंग है, लाइट नहीं है तो रंगों को हमने दिखते, चाहे वो कितना भी अच्छा कलर क्यों ना हो, तो बिना लाइट के उस चीज़ की उत्पत्ति नहीं मान सकते हैं। नेक्स्ट अब हम जो बात करते हैं इसके ओरिजिन की, कि इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। जैसा कि अभी हमने जो है इससे पहले भी जो है परिभाषित किया था कि रंग की उत्पत्ति जो है वो प्रकाश से मानी गई है, तो उसी तरह से कि यहाँ पे भी जो है ये सभी का यही मानना है कि रंग की उत्पत्ति प्रकाश के द्वारा ही होती है, अर्थात प्रकाश ही रंग का उद्गम है। प्रकाश को विभाजित करने के लिए हम उसकी रंगतें प्राप्त कर सकते हैं। अगर हमने जो है इसकी रंगतें देखनी है, रंग देखना है, तो उसको हम जो है प्रकाश के माध्यम से ही देख सकते हैं। यदि हम जो है इसके लिए अगर हम जो है किसी प्रिज्म को लेते हैं और उसमें से अगर हम रोशनी पास करते हैं, जैसे कि हमने छोटी क्लासेस में भी किया होता है, तो जो प्रिज्म से जो रोशनी निकलती है तो वो 7 रंगों में विभक्त होती है। वही 7 रंग जो हमारे इंद्रधनुष में भी हमने देखने को मिलते हैं। और ये 7 के 7 रंग जो है इनको हम विबग्योर कहते हैं, या अगर हम जो है इनको, अगर हमने इन 7 रंगों को लर्न करना है तो उसे हम कहते हैं विबग्योर। We for violet यानी कि बैंगनी रंग, I for Indigo यानी कि जामुनी रंग, बी फॉर ब्लू यानी कि नीला रंग, जी फॉर ग्रीन हरा रंग, वाई फॉर येलो, येलो मैंने पीला रंग, ओ फॉर ऑरेंज यानी कि संतरी रंग, और रेड फॉर लाल मतलब लाल रंग। तो इस तरह से ये विबग्योर की ये जो है फुल फॉर्म है। तो इसी से संबंधित भी बहुत सारे ऐसे जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये बहुत एक सिंपल ट्रिक है, ये ट्रिक भी है कि अगर हमने इंद्रधनुष के रंगों को जो है समझना है या इसको जानना है तो मोस्टली अगर हम जो रंगों की बात करते हैं तो अगर हम जो प्रकाश और छाया यानी कि लाइट और शेडो की बात करते हैं तो मोस्टली वो रंग होते हैं 9, क्योंकि 7 रंग इंद्रधनुष के हो जाते हैं जो ये विबग्योर करके हैं, और इसमें 2 रंग यानी कि ब्लैक और वाइट इसमें और जुड़ जाता है, तो 7 और 2 हो जाते हैं 9। अब हम जो है बात करते हैं इसके टाइप्स की, Types of colour की, कलर के टाइप्स कितने होते हैं, कि कितने प्रकार के कलर होते हैं। अब हमने देख तो बहुत सारे कलर लिया, लेकिन वो कैसे बनते हैं, उनको किस किस कैटेगरी में रखते हैं, तो इसके बारे में अब हम जो है बात करेंगे। सबसे पहले होते हैं कि रंग जो है वो 3 प्रकार के होते हैं, जिनको हमने 3 कैटेगरी में डिवाइड किया है। सबसे पहले है on the basis of composition, कि जो भी हम कॉम्पोजिशन बनाते हैं, जो भी हम किसी भी चीज़ को हम संयोजन करते हैं, कॉम्पोजिशन का मतलब होता है संयोजन करना, किसी भी चीज़ को इकट्ठा एक संयोजित रूप में हमने एक पेंटिंग तैयार करनी, तो उसके बिहाफ पे जो है वो तीन तरह के कलर होते हैं, जिसमें जैसा कि आप जो है इस चार्ट के थ्रू भी देख सकते हैं कि पहला होता है प्राइमरी कलर, दूसरा सेकेंडरी कलर और तीसरा टर्शरी कलर। तो ये तीन कलर है जिसको हम जो है कॉम्पोजिशन के बेस पे इसको हम मानते हैं। नेक्स्ट जो इसका जो सेकंड जो पार्ट है वो है कि on the basis of effect, यानी कि इसको हम मानते हैं इफेक्ट के बेसिस पे कि जिसका प्रभाव कैसा है। तो इसमें दो कलर आते हैं, एक होता है वार्म कलर और दूसरा है कूल कलर। इसके अंतर्गत भी जो है वार्म कलर और कूल कलर के बारे में भी हम आगे डिटेल से पढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट हम जो बात करते हैं इसके तीसरे पॉइंट की, तो तीसरा है कि on the basis of colour scheme की कलर की स्कीम के अकॉर्डिंग जो है इसमें को कलर को डिवाइड किया गया है। तो इसमें सबसे पहले है स्क्वायर कलर, उसके बाद सेकंड में है एक्रोमेटिक कलर, कम्प्लीमेंट्री कलर या जिसको हम अपोजिट कलर भी बोलते हैं, और नंबर 4 पे है मोनोक्रोमेटिक कलर और नंबर 5 पे है एनालोजियस कलर, मतलब अनुरूप रंग। तो ये 5 पॉइंट में जो है हमने कलर स्कीम के अकॉर्डिंग इसको रंगों को डिवाइड किया है। तो इसी को अब आगे हम जो है विस्तार से पढ़ते हैं, अब इसको समझते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं on the basis of composition colour. तो सबसे पहले हमने बात की थी प्राइमरी कलर की। जो प्राइमरी कलर होते हैं वो कौन से होते हैं? प्राइमरी कलर वही कलर होते हैं जो है मुख्यतः शुद्ध होते हैं। शुद्ध का मतलब है कि जो बिल्कुल प्योर होते हैं, वो किसी को मिलाने से नहीं बनते, वो अपने आप में शुद्ध होते हैं। तो ये जो है प्राइमरी कलर जो है वो तीन तरह के होते हैं, जैसे कि रेड, येलो और ब्लू, लाल, पीला, नीला। तो ये तीन रंग होते हैं जिनको हम प्राइमरी कलर मानते हैं। और जितने भी जो कलर होते हैं वो इन्हीं तीन रंगों को आपस में मिलाने से सारे के सारे कलर जो है वो मिलके तैयार होते हैं। नेक्स्ट हम जो बात करते हैं सेकेंडरी कलर। सेकेंडरी कलर मतलब द्वितीय कलर, मतलब जो सेकेंडरी, जिसके नाम से पता लग रहा है कि सेकेंडरी। अगर हम जो है प्राइमरी कलर को आपस में मिला देते हैं, इन दोनों को आपस में मिला देते हैं, तो इससे हमें जो है सेकेंडरी कलर जो है हमारे सामने आ जाता है। जैसे अगर हम रेड और येलो को मिला देते हैं तो हमारे पास आता है ऑरेंज, रेड और ब्लू को मिलाते हैं तो आता है वॉलेट। उसके बाद हत्या है कि ब्लू और येलो को मिलाते हैं तो आता है ग्रीन। आप चाहे तो ये एक्सपेरिमेंट जो है अपने घरों पे अपने कलरों के साथ भी कर सकते हैं और इस चीज़ को आप इसको समझ सकते हैं। नेक्स्ट और लास्ट हम जो है बात करते हैं टर्शरी कलर। टर्शरी कलर का मतलब होता है तृतीयक रंग, मतलब कि जो तीसरे स्थान पे आता है। फर्स्ट दो की हमने बात कर दी, फर्स्ट और सेकंड की बात कर दी, और जो ये तीसरा जो कलर है तृतीयक कलर जो है, ये इन दो कलरों को आपस में मिलाने से, यानी कि प्राइमरी और सेकेंडरी कलर को जब हम आपस में मिलाएंगे तो इससे जो है हमारे पास आ जाएंगे टर्शरी कलर, तो उसको हम टर्शरी कलर की संज्ञा दे देंगे। नेक्स्ट अब हम जो है बात करते हैं इसके सेकेंड पॉइंट की।
तो सेकंड पॉइंट जो है वो है कि on the basis of effect, मतलब इफेक्ट के बेसिस पे हमने जो है इसमें बात करनी है। तो सबसे पहले हमने बात की थी वार्म कलर। वार्म कलर का मतलब होता है कि गर्म रंग, उष्ण रंग। उष्ण का मतलब कि गर्म, जिसको देख के हमें जो है गर्मी का एहसास हो, जिसको देख के हमें जो है मतलब ये फील हो कि जैसे कि कुछ हमें जो गर्मी लग रही हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका लाल रंग, येलो रंग का ऑरेंज कलर। तो ये सब के सब जो कलर होते हैं इनको हम जो वार्म कलर यानी कि गर्म कलर, गर्म रंग की संज्ञा देते हैं, क्योंकि इनको देख के हमें गर्मी का एहसास होता है। तो इस तरह से क्योंकि उसका इफेक्ट जो है वो हम पे पड़ रहा है, हमारी बॉडी पे पड़ रहा है, तो इसीलिए हम ये बोल सकते हैं कि ये वार्म कलर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कूल कलर। जैसे वार्म कलर था जिसमें गर्मी का एहसास होता था, और वैसे ही ये कलर है कूल कलर, मतलब जिसमें हमें ठंडक का एहसास हो, कूलनेस जिससे हमें मिले। तो ऐसे कलर कौन से हैं? तो ऐसे कलर है आपका ब्लू, स्काई ब्लू और ग्रीन। तो ये तीन कलर है जिससे हमें जो है ठंडक का एहसास होता है। नेक्स्ट अब हम जो बात करते हैं on the basis of colour scheme, यानी कि जो हमने पांच जो इसमें जो इसके पॉइंट पढ़े थे तो उसको हम जो है स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम जो है बात कर लेते हैं स्क्वायर कलर के बारे में। स्क्वायर कलर मतलब वर्गाकार रंग योजना, स्क्वायर कलर स्कीम, वर्गाकार रंग योजना। तो इसका मतलब होता है कि जब हम एक वर्ग में, जैसे कि आपने जो है छोटे क्लासों में पढ़ा होगा कि आपको जो है छोटे क्लासों में कोई भी जो है एक वर्गाकार आकृति दी जाती थी तो आपको कहा जाता था कि आपने इसमें 3 या 4 रंगों का यूज़ करना है सिर्फ और सिर्फ। तो वैसे ही कि स्क्वायर आकृति में क्या होता है कि उसमें 3 या 4 रंगों का ही यूज़ हमें करना होता है, तो उससे ज़्यादा रंग हम उसमें यूज़ नहीं कर सकते हैं। उसी के अकॉर्डिंग हमने एक ऐसा तालमेल बिठाना होता है कि ताकि वो एक वर्गाकार जो स्क्वायर की जो फॉर्म होती है वो अच्छी बन सके, तो उसे हम कहते हैं। तो वो चाहे कोई भी कलर हो सकते हैं, उसको मैं आप 4 रंगों का कॉम्बिनेशन उसमें ले सकते हैं। नेक्स्ट हम जो है बात करते हैं एक्रोमेटिक कलर स्कीम, यानी कि स्वर्ण रंग योजना भी इसको हम कहते हैं। एक्रोमेटिक मतलब कि स्वर्णिम रंग योजना। स्वर्णिम रंग योजना का मतलब यहाँ पे है एक्रोमेटिक कलर वो होते हैं जो कि जैसे जो बिल्कुल शुद्ध होते हैं, जैसे कि सफ़ेद और काला। सफ़ेद और काले को जो है एक्रोमेटिक कलर कहते हैं। तो आप और इन दोनों को मिलाने से जो है सुरमी रंग बनता है। सुरमी रंग का मतलब है, सुरमी मतलब सुरमा, जो पेंसिल का सुरमा होता है उसका रंग होता है ग्रे। तो इसको हम जो है ग्रे कलर या सुरमी रंग भी कह सकते हैं, जिसको हम जो है ग्रे कलर बोलते हैं। तो आपको समझने के लिए एक जो ट्रिक भी है कि सुरमी रंग, सुरमा जो होता है, तो इस तरह से जो है वाइट और ब्लैक को मिलाने से हमें हमारे पास आता है ग्रे रंग। तो उस तरह के हम कलर स्कीम को बोलते हैं जिसमें सिर्फ वाइट और ब्लैक कलर का ही यूज़ हो रहा है, उसको हम कहते हैं एक्रोमेटिक कलर्स। नेक्स्ट हम जो है बात करते हैं कम्प्लीमेंट्री कलर स्कीम, यानी कि या इसको हम जो है अपोजिट कलर स्कीम भी कहते हैं कि जिसमें जो है अपोजिट मतलब पूरक रंग योजना, कि जहाँ पे जो है दो कलर का जो है वो आपस में कैसे हो, अपोजिट हो, मतलब एक जो है वो लाइट कलर हो, दूसरा जो है डार्क कलर हो, तो उसको हम जो है अपोजिट कलर कहेंगे या पूरक कलर कहेंगे। जैसे कि आपका ब्लैक और वाइट हो गया, रेड और ग्रीन हो गया आपका, और उसके साथ साथ जो है वो आपका जो है नीला यानी कि ब्लू और ऑरेंज हो गया। तो ये कलर ऐसे कलर है जो आपस में एक दूसरे के विरोधी है, विरोधाभास जो है वो पैदा करते हैं, तो उन्हीं को हम जो है कहेंगे पूरक कलर। नेक्स्ट अब हम जो है बात करते हैं monochromatic colour scheme. Chromatic colour scheme का मतलब होता है कि जिसमें एक रंग रंगी योजना होती है, मतलब इसमें एक ही रंगों को कई कई शेड में जब हम जिसको जो है ड्रॉ करते हैं तो उसे हम कहते हैं मोनोक्रोमैटिक कलर। जैसे कि अगर हमने जो है वाइट कलर यूज़ किया तो एक तरफ हम जो है बहुत ही वाइट यूज़ करेंगे, जो बिल्कुल जो वाइट होगा उसमें फिर हल्का सा फिर हम उसको थोड़ा सा उसको जो है उसमें ब्लैक कलर मिला के थोड़ा सा उसको जो है वो डार्क कर देंगे, फिर और डार्क करेंगे, फिर और डार्क करेंगे, मतलब कि ब्लैक कलर की शेड हम उस पर दे दे कर उसको बहुत डार्क करेंगे। और वो एक तरफ जो एक टाइम ऐसा आएगा कि वो जो वाइट कलर जो हमने जो यूज़ किया था तो उसमें ब्लैक मिलाते मिलाते हम उसकी शेड को जो बहुत ही डार्क कर देंगे और उसको हम ब्लैक की तरफ लेके जाएंगे। मतलब एक ही जिसमें कलर का यूज़ होता है और उसमें जो है उसको टोन के according light tone, middle tone और डार्क टोन जिसको हम बोलते हैं, तो वे सब के सब कलर जो है वो आपको मोनोक्रोमैटिक कलर की स्कीम के अंतर्गत आते हैं। I hope आप सभी को समझ आ रहा होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट और लास्ट हम जो है बात करते हैं इसकी एनालॉजिकल कलर स्कीम। तो इसका मतलब होता है कि अनुपूरक रंग योजना। अनुपूरक का रंग योजना का मतलब होता है कि इसमें जो हमारे जो रंग होते हैं वो समान होते हैं, मतलब कि एनालॉजिस कलर, मतलब कि समान रंगों का हमने इसमें जो है प्रयोग करते हैं। जैसे कि काला हो गया, सफ़ेद हो गया या सुरमई रंग हो गया, जो है एक ही रंग का आभास हो जिसमें हम सेम सेम कलर जैसे हमें लगे। जैसे कि अगर हम जो है ये बोलते हैं कि पीला आम है तो पीला कहीं ना कहीं जो है वो जो है आपका लेमन भी होता है, या स्कीम जिसमें हम सेम कलरों को, सेम अनुरूप रंगों को हम इसमें यूज़ करते हैं। जैसे कि काला हो गया, सफ़ेद हो गया और जो है ग्रे रंग हो गया, जिसके थ्रू हम इसको पेंटिंग में यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज की वीडियो और जिसमें हमने कलर्स के टाइप्स के बारे में पढ़ा कि कलर कितने प्रकार के होते हैं, कलर की डेफिनेशन क्या है, ओरिजिन कहाँ से हुआ इसका और इसका मीनिंग क्या है, कि इसको कैसे कैसे लोगों ने क्या क्या कहा है कलर्स के बारे में। I hope आप सभी को समझ आ गया होगा। तो आइए अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।